ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, श्रावण मास का बड़ा गुरुवार, इस दिन आपको दो केले के फल चढ़ा देने हैं, आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। श्रावण मास का महीना बेहद ही पवित्र महीना होता है। सावन मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना होता है और इस बार श्रावण मास में नौ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। श्रावण मास में किए गए प्रत्येक उपाय का, एक एक उपाय का विशेष लाभ मिलता है। श्रावण मास में किए गए उपाय से जल्दी से हमारी मनोकामना पूरी हो जाती है। श्रावण मास के जितने भी गुरुवार आए, जितने भी मंगलवार आए, सोमवार आए, आपको उपाय करने ही हैं। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और सभी लोग ये उपाय करें। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद मिलेगा, नौकरी में तरक्की मिलेगी। गुरुवार के दिन, श्रावण के गुरुवार में आपको क्या करना है कि सुबह स्नान करते समय गंगा जल और हल्दी डाल करके आप स्नान करें। किसी भी प्रकार की कोई व्याधा है, सारी व्याधा, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। इस दिन कई राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ दें। फिर एक लोटे में आपको थोड़ी सी हल्दी डालनी है, उस जल से भर लेना है और इसको आप केले के वृक्ष पर चढ़ा करके आए। एक लोटा आपको पीपल वृक्ष पर चढ़ा देना है। फिर भगवान शिव का अभिषेक करना है। भगवान शिव को गंगा जल से स्नान कराएं, पंचामृत से स्नान कराएं। स्नान कराने के बाद में भगवान के सामने बेलपत्र आदि अर्पण करें और उनके सामने दीपक जला दें। इससे प्रत्येक मनोकामना पूरी होती है। उसके बाद में आपको क्या करना है, दो केले लेने हैं और भगवान विष्णु के सामने अर्पण कर देने हैं और दो केले भगवान शिव के सामने आपको अर्पण कर देने हैं। अपनी मनोकामना बोलते हुए आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। शाम के समय आपको भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जला देना है और एक दीपक पीपल वृक्ष के नीचे, एक दीपक केले वृक्ष के नीचे और एक भगवान विष्णु के सामने। ये दीपक आपको जरूर जलाने हैं शाम के समय गुरुवार के दिन। इस दिन mesh Rashi बहुत भाग्यशाली, इस दिन Mithun Rashi बेहद ही भाग्यशाली लकी रहने वाली है। इस दिन कर्क राशि बहुत ही भाग्यशाली रहेगी। इस दिन कन्या राशि बहुत ही भाग्यशाली रहेगी। इनका योग बहुत ही अच्छा है। उससे अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि, जो इस दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। उसके बाद धनु राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। इनका योग बहुत ही अच्छा है। लेकिन सभी राशि वाले, सभी राशि वाले उपाय करें, सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी। योग बहुत अच्छा है, बहुत ही बढ़िया योग है। और इस दिन आपको पीला टीका जरूर लगाना है। भगवान विष्णु को पीला चंदन अर्पण करना है। इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा और जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो श्रावण मास में आपको नियम बना लेने हैं।
सावन के महीने में आपको नियम बना लेने हैं, उपायन की बहुत सारी वीडियो आप तक पहुंचेंगी। प्रत्येक उपाय को करें, लाभ मिलेगा। और इस दिन गौ माता को गुड़ खिला करके जरूर आए, इससे मनोकामना पूरी होती है और जीवन में आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। अनेकों प्रकार की समस्याएं होती हैं, लेकिन अगर आप उपाय करते हैं तो समाधान जरूर मिलता है। ओम नमः शिवाय।